Hello everyone, this is Utkarsh Shukla from UTKARSH EDUCATION. 6 नवंबर के daily current affairs के वीडियो में आप सभी का स्वागत है। इस current affairs की सीरीज़ के माध्यम से मैं चाहता हूं कि आप सभी को डेली 10-15 मिनट में जो महत्वपूर्ण current affairs हैं उनकी जानकारी दी जाए। इसकी पीडीएफ आपको मेरे telegram group में मिल जाएगी, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल रखी है। आपको इस पे नोट्स नहीं बनाने हैं, इससे इस वीडियो से आपको इसकी पीडीएफ को भी बहुत बार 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 नहीं पढ़ना है। ये किसी स्पेशल current affairs के लिए नहीं, बल्कि आपको एक जनरल current affairs बताने के लिए है, जिससे जो आपके सभी एग्ज़ाम्स में फ़ायदा देगी। जब किसी विशेष एग्ज़ाम को नोटिफिकेशन आएगा तब मैं उसके बारे में स्पेशल current affairs कैसे पढ़ना है आपको बताऊंगा, और तब आपको आसानी से current affairs याद हो सकें, आपको current affairs बिल्कुल बोझिल और नए ना लगें, उसी के लिए ये डेली सीरीज़ है। आप डेली 10 मिनट मुझे अपने जीवन के दीजिए, current affairs को सुनिए, आपके सभी वनडे एग्जाम्स में ये बहुत फ़ायदेमंद रहेगा, क्योंकि इस, इस current affairs को बनाने में मैं, मैं केवल सबसे ज़्यादा न्यूज़पेपर्स का इस्तेमाल करता हूँ। अब आइए आज के current affairs के बारे में चर्चा करते हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात जानकारी जो भी मिल रही है, जो भी कई दिनों तक आपके सामने समाचार चैनलों और यूट्यूब पे भी मिलेगी। अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण सम्मेलन की 27वीं बैठक 6 नवंबर से मिस्र में शर्म अल शेख नाम पर की जाएगी। इस सम्मेलन में भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव करेंगे। सीओपी 27 आप याद रखिएगा, क्योंकि एग्जाम में बहुत बार पूछा जाएगा अगले एक साल तक कि सीओपी 27 कब हुई थी, कहाँ हुई थी, उसका स्लोगन क्या था, उसका नारा क्या था, वो सब आपको याद रखना है। वो सब आपको अभी कल, चूंकि एक बैठक आज पूरी हो जाएगी तो कल वो सब डिसाइड हो जाएगा, तो कल आपके कल के current affairs में आपको वो सारी जानकारी मिली जाएगी। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि कल का वीडियो आप मिस ना कर पाएँ। अगली खबर है, नरेंद्र मोदी हिमाचल प्रदेश में इस समय सोलन जिले में रैली कर रहे हैं। वहाँ उन्होंने कल भाषण दिया था। सोलन जिले से संबंधित सबसे ज़रूरी बात आपको याद रखनी है कि इसको भारत की मशरूम सिटी भी कहा जाता है। पेपर में आएगा कि भारत की मशरूम सिटी कौन है, तो आप कहेंगे सोलन। हिमाचल प्रदेश के जो स्टेट एग्जाम्स हैं उनमें सबसे ज़्यादा पूछा जाएगा कि मशरूम सिटी को किसको कहते हैं, सोलन। आइए अब अगली खबर पे पढ़ते हैं। 5 नवंबर को यानी कल को देश के जो प्रथम मतदाता थे श्याम सरन नेगी, उनका निधन हो गया था। श्याम सरन नेगी हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले के कल्पा इलाके में आते हैं, वहाँ वो शिक्षण का कार्य करते थे। अब वो रिटायर हो गए थे। 105 वर्ष की उम्र में उनका 5 नवंबर को निधन हो गया था। सितंबर में पहली बार 1951 में उन्होंने मतदान किया था। आपको याद रखना है कि देश के प्रथम मतदाता कौन, श्याम सरन नेगी। वो कहाँ के हैं? हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले के कल्पा इलाके में। उन्होंने वोटिंग भी कल्पा बूथ से ही की थी। तो अगर कोई ये पूछे कि देश का प्रथम वोट किस इलाके से डाला गया था, तो कल्पा इलाके से डाला गया था।
हाल ही में उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने टाटा समूह द्वारा 4000 करोड़ रुपए से प्रदेश के 150 आईटीआई को और अधिक एडवांस बनाने के लिए जो योजना है उसको स्वीकृति दे दी है, जिसमें उन्होंने बेसिकली टाटा को ठेका दे दिया है कि तुम आईटीआई को इम्प्रूव करो, आईटीआई का इंफ्रास्ट्रक्चर इम्प्रूव करिए आप आईटीआई का। और चूँकि टाटा समूह एक बड़ा समूह है, उसके शिक्षण संस्थान खुद के भी हैं, तो टाटा समूह को एजुकेशन में सुधार के लिए भी उन्होंने कह दिया है। और प्रदेश सरकार भी इसमें लगभग 1200 करोड़ रुपए का योगदान देगी, जिससे आईटीआई को मॉडर्न टाइम के लिए चेंज किया जा सके और आईटीआई में पढ़ने वालों के लिए रोजगार सुनिश्चित किया जा सके। आपको ये याद रखना है कि आईटीआई की कायाकल्प का टेंडर टाटा को दिया गया है, उत्तर प्रदेश में दिया गया है और टेंडर की वैल्यू है 4000 करोड़ रुपए। अब सबसे ज़रूरी खबर जो आज है, दिल्ली में दिल्ली हाई कोर्ट में जो है राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत से संबंधित एक मामला चल रहा है कि राष्ट्रगान ज़्यादा ज़रूरी है, राष्ट्रगीत ज़्यादा ज़रूरी है, उनके कानून कैसे होने चाहिए वगैरह वगैरह। उससे संबंधित केंद्र सरकार ने कल एक हलफनामा जारी किया है, जिसमें केंद्र सरकार ने जवाब दिया है। दिल्ली हाई कोर्ट ने केंद्र सरकार से जवाब मांगा था कि आप इसके बारे में जानकारी क्यों नहीं देते और जानकारी जो है उसको क्लियर क्यों नहीं करते। तो केंद्र सरकार ने कल जवाब दिया है कि अब उनके हलफनामे में जो बात कही गई है उससे हमको कोई मतलब नहीं है ज़्यादा, हमको बात करनी है कुछ बार कुछ राष्ट्रगान राष्ट्रगीत से संबंधित कुछ ज़रूरी बातें जो एग्जाम में आती हैं। किसने लिखा वो सब छोड़ दीजिए, अब वो सब नहीं पूछा जाता है। देखिए, संविधान सभा ने 24 जनवरी 1950 को जनगण मन को भारत के राष्ट्रगान के रूप में अपनाया है। 1971 में राष्ट्रगान में बाधा पहुंचाने को दंडनीय अपराध बताया गया और 1971 में इसके लिए prevention of insult to national honour, Bharat राष्ट्रीय सम्मान के अपमान के लिए रोक का जो कानून है वो 1971 में लाया गया था, जिससे राष्ट्रगान का अपमान करने समय, राष्ट्रगान के समय कुछ भी और करते समय आपको कानूनन सजा हो सकती है। हाँ, का मामला ये चल रहा है कि राष्ट्रगीत से संबंधित ऐसा कोई मामला नहीं है। राष्ट्रगीत से संबंधित भारत सरकार ने कोई प्रावधान नहीं बनाया है कि इसका यूज क्या है, कहाँ गाना है, किसको गाना है, कब गाया जाएगा, इसको अप, इसका अपमान करने पर क्या सजा का प्रावधान है, ऐसा कोई नियम नहीं है। हाईकोर्ट में जो मामला चल रहा है उसमें याचिकाकर्ता ने यही कहा है कि राष्ट्रगीत है क्यों अगर राष्ट्रगीत का इंपॉर्टेंस नहीं है तो। तो कोर्ट ने अभी सबसे पहले तो कल एक बहुत बड़ी बात कह दी है, जो स्पष्टीकरण दिया है, जो आपको बिल्कुल याद रखना है, जो एग्जाम्स में अगले पूछा ही जाएगा कि हमारे मौलिक कर्तव्य जो हैं उनमें जो राष्ट्र के प्रति सम्मान है या राष्ट्र की जो निधियों के प्रति सम्मान है या जो उसमें शब्द भी है राष्ट्रगान के प्रति सम्मान, वो केवल राष्ट्रगान के लिए है, उसमें राष्ट्रगीत का कोई संबंध नहीं है। मौलिक कर्तव्यों में अर्थात संविधान में भी राष्ट्रगीत की व्यवस्था नहीं है, अभी राष्ट्रगान की व्यवस्था है। सारा मामला इसी से संबंधित है। राष्ट्रगीत को उचित दर्जा दिलाने के लिए ये मामला चल रहा है। इस मामले को मैं फॉलो करता रहूँगा और जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें होंगी वो आपको बताता रहूँगा।
प्लीज़ इस पाँच छः मिनट के जो daily current affairs में डालूंगा, कभी-कभी ये बढ़ भी जाएंगे, दस पंद्रह मिनट भी हो सकता है, आप उसको देखते रहिए, उससे आपका daily current affairs बहुत अच्छा रहेगा। इसकी पीडीएफ मैं टेलीग्राम पे डाल दूंगा, प्लीज़ आप उस पीडीएफ को अपने पास सेव कर लीजिए। आप अपने मन से रिवीजन कर सकते हैं, बाकी पेपर के पहले उसका रिवीजन कैसे करना है वो मैं आपको बताऊंगा ही। Thank you very much. जय हिंद।